हम लोग एक दूसरे के करीब आए और एज में वो थोड़ी हमसे बड़ी है दो साल हमसे बड़ी है तो समाज के नजरिये से वो एक मलवामत और पर माना जाता है कि लड़की हमेशा लड़कों से नाजुख होनी चाहिए दंधन तू मचने दे पायल का शोड निश्व निन्यानवे में पहली बार मिले लोग चेतना समीती अफिस में वो काम करने के लिए और मैं भी कुछ अन्भाव लेने के लिए वहां पे गया था लेकिन दोनों लोग महसूस कर रहे थे कि थोड़ा नजदीक आ रहे हैं तो 2002 में पहली बार मैंने ही कहा कि क्या है हम लोग पास आ सकते हैं कि 2003 में समय तो क्योंकि उस समय को कोला का अंदोलन बड़े जोरों पर चल रहा था और उस दवरान यहां एक बहुत बड़ा प्रद्रसन दोहें तीन चाहर में हुआ और उसमें हम लोगों को जेल जाना पड़ा है कि महलाएं पहली बार जेल गई थी तो एकदम लोगों को सामी हुई भी थी लेकिन मोट्यूएशन ऐसा रहा कि पिर उनको बहुत अच्छा भी हुआ कि हमारे लिए यादगार दीन है उसके बाद जब अच्छा है और समाच के बारे में अच्छा सुचता है तो करना चाहिए परिवार को मनाना था और हम लोग ऐसा यह सोच रहते कि परिवार से बगावत करके साधी नहीं करें भाग करके साधी नहीं करें एक माडल हम देखना है कि समाज इसको सहसिवकार करें तो हम लोगों नहीं कहा कि हम लोग तमय लेंगे और परिवार वालों को मनाएंगे और मान मनोवल का कई दोर चला मैंने वेक्टी का दूरूप से खुद बात किया यहां तो मैं अपन कास्ट की थी और इनके घर में इस्थिती भी एकदम वाली थी अपने वाली होई यह लोग इनको मानते भी थे तर्केश घर के मुख्या थे इनके वी रोज में भी कोई नहीं जा सकता था तो फिर उनके घर का पुरा सायोग रहा यह पुरा साधी का दूरा स्मोटा घर में पुरा किया गया साधी के दिन साधी हो गये हम लोग खुस हैं परिवार वाले भी खुस हैं और हमें खुसी होती है कि आज दोनों परिवार को सिवकार किया ही समाद भी सिवकार है अगर आप इस तरह की ग्रामीन पत्रिकारता को सपोर्ट करना चाहते हैं तो हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और नीचे डिस्प्सक्रिप्सन बॉक्स में दिये लिंक पर क्लिक करें शुक्रिया